तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करेंगे हम लोग बंधन बैंक के बारे में, वीकली चार्ट पे एनालिसिस करेंगे, जिससे हम लोग को थोड़ा सा लॉन्ग टर्म का व्यू पता चलेगा बंधन बैंक में कि ऊपर की तरफ स्टॉक हम लोग को क्या टारगेट दिखा सकता है शॉर्ट टर्म के हिसाब से या फिर लॉन्ग टर्म के हिसाब से। अगर फॉल भी आएगा तो कौन से लेवल से आ सकता है। आज के दिन क्लोजिंग देखने मिला one eighty eight rupees twenty पैसे के पास, जो कि नो डाउट थोड़ा सा नेगेटिव क्लोजिंग देखने मिला है। अगर पास की मोमेंटम की बात की जाए तो स्टॉक देखेंगे तो स्लो एंड स्टेडी थोड़ा सा नीचे की तरफ हम लोग को फॉल दिखा रहा है, जो कि बोल सकते हैं डाउन ट्रेंड में भी ट्रेड कंटिन्यू करते हुए दिख रहा है। लेकिन पास्ट अगर वन मंथ टू मंथ की बात की जाए तो स्टॉक ट्राई किया था ऊपर की तरफ रिकवरी दिखाने का, लेकिन अभी थोड़ा सा स्टॉक करेक्शन दिखा रहा है, जो कि नो डाउट एक फाइन भी है, क्योंकि वन एटी रुपीज़ के ऊपर जब तक बंधन बैंक ट्रेड कर रहा है स्टॉक में कोई भी दिक्कत की बात नहीं है। तो किसी ने शॉर्ट टर्म के हिसाब से स्टॉक में इन्वेस्ट कर रखा है उनका स्टॉप लॉस होगा एक सौ अस्सी रुपये के पास, और लॉन्ग टर्म के हिसाब से इन्वेस्ट किया उनका स्टॉप लॉस होना चाहिए जो कि नियरली वन फिफ्टी से लेके वन सिक्सटी रुपीज़ के आसपास अगर दो तीन साल या फिर इवन मोर देन दैट अगर इन्वेस्ट किया है तो। अगर शॉर्ट टर्म के हिसाब से इन्वेस्ट किया स्टॉप लॉस एक सौ अस्सी रुपये के पास होना चाहिए, क्योंकि जिस हिसाब से स्टॉक हम लोग को बहुत टाइम से साइडवेज एक नीचे की तरफ रेंज में ट्रेड करते दिख रहा है, यहाँ से जब भी दो सौ रुपये के ऊपर स्टॉक निकलता है स्टॉक में आपको एक पैटर्न बनते हुए दिखेगा जिसको हम लोग डब्ल्यू टाइप का भी पैटर्न बोलते हैं, जो कि एक अच्छा ऊपर की तरफ स्टॉक जब भी दिखाता है ब्रेकआउट करता है इस लेवल का, तो एक अच्छा मोमेंटम हम लोग को देखने मिलता है। तो यहाँ से जब भी हम लोग को दो सौ रुपये के ऊपर स्टॉक निकलते हुए दिखेगा, पहला टारगेट निकल के आएगा जो कि स्टॉक ट्राई करेगा दो सौ पचास रुपये तक जाने का, दूसरा स्टॉक का टारगेट निकलेगा तीन सौ रुपये के आसपास, और लॉन्ग टर्म के हिसाब से स्टॉक तीन सौ पचास से लेके फाइव हंड्रेड रुपये से ज़्यादा तक का भी टारगेट ऊपर की तरफ दिखा सकता है। जिस हिसाब से स्टॉक अभी पैटर्न बना रहा है, स्टॉक नो डाउट थोड़ा सा साइडवेज रेंज में ट्रेड करते हुए दिख रहा है, इसलिए स्टॉप लॉस लगाएंगे जरूर जो कि एक सौ अस्सी रुपये के पास होना चाहिए। शॉर्ट टर्म के हिसाब से इन्वेस्ट किया तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से इन्वेस्ट किया तो एक सौ पचास से लेकर एक सौ साठ रुपये के आसपास तक होना चाहिए। तब तक के लिए इतना इस वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।